हेलो एवरीवन, मैं नीरज शर्मा आप सभी का Job Junction में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं बीपीएससी में आए हुए वैकेंसी के बारे में, जिसमें आपको पता चलेगा पोस्ट का नाम, qualification, age limit, selection process और सैलरी के बारे में जानकारी। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम ऐसे वीडियोस लेकर आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए बात करते हैं बीपीएससी में आए हुए नोटिफिकेशन के बारे में। ये जो नोटिफिकेशन आया है ये बीपीएससी मतलब बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा लाया गया है और जो पोस्ट है उसका नाम है असिस्टेंट प्रोफेसर, जिसे हम आम भाषा में सहायक प्राध्यापक भी कहते हैं। और ये कौन से कोर्स के लिए, इसका मतलब कौन से सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर आया हुआ है, तो यह है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए, जिसमें अगर हम देखें तो ये अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पर ये पूरा जो पोस्ट है उसको डिवाइड कर दिया गया है और टोटल जो पोस्ट है वो है 208। इस पोस्ट के लिए जो एज लिमिट रखा गया है वो मिनिमम 21 ईयर है और मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं। इसका मतलब कि अगर कोई पर्सन यानी कोई कैंडिडेट बहुत ज्यादा एजेड भी है, इसका मतलब अगर वो 60 या 65 ईयर का भी है तो भी वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, इस बात का ख्याल रखिएगा। और इसमें जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो कुछ इस तरीके से है कि आपको कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में बी और बीटेक होना जरूरी है और इसके साथ साथ आपको मास्टर्स किया होना भी कंपलसरी है। मास्टर्स में आपको क्या करना है, सो मास्टर्स में एमई या एमटेक या फिर अगर आपने एकीकृत पाठ्यक्रम, इसका मतलब कि बी और एमटेक जो है ये अगर आपने दोनों को एक साथ किया हुआ है, यानी जो 4 साल का जो कोर्स होता है अगर वो किया हुआ है 4 से 5 साल का, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें ध्यान दीजिएगा, अप्लाई करने का जो तरीका है वो ऑनलाइन मोड है, जिसका लिंक आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट एरिया पर भी इसका लिंक मिल जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस अब आपका यहीं से स्टार्ट होगा। सिलेक्शन प्रोसेस कुछ इस तरीके से है कि इसमें एक एग्जाम होगा, एग्जाम के बेस पर आपका जो आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और शॉर्टलिस्ट करने के बाद इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन इस पोस्ट के लिए कर लिया जाएगा। तो ये तो था इसका प्रोसेस। अब कुछ लोगों का ये सवाल आता है कि इसमें एज लिमिट तो कुछ रखा नहीं गया है, अपर एज लिमिट, सो इसमें जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं क्या उन्हें कुछ सहायता मिलेगी, इसका मतलब क्या उन्हें कुछ प्रायोरिटी दिया जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा कि इसमें वो कैंडिडेट जो एक्सपीरियंस होल्डर हैं उनको इसमें कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दिया जाएगा, उन्हें कुछ प्रेफरेंस दिया जाएगा, इस बात का ख्याल रखिएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एज अ फ्रेशर, यानी कोई कैंडिडेट एक फ्रेशर है तो वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकता, बिल्कुल अप्लाई कर सकता है। अगर आप एग्जाम फाइट कर सकते हो तो अच्छे नंबर लेकर आ सकते हो, तो आप इसमें सेलेक्ट भी हो सकते हो, इस बात का ख्याल रखिएगा। सेलेक्ट होने के बाद इसमें जो आपको सैलरी मिलने वाली है वो लेवल 10 का होगा और ये सैलरी लगभग होगा आपका 57,700 रुपए पर मंथ के बीच। और इसके साथ साथ आपको अदर अलाउंस भी प्रोवाइड होंगे, अदर सुविधाएं भी जो प्रोवाइड होंगी जो कि बिहार गवर्नमेंट अपने एम्प्लॉयज को देता है, वो सारी सुविधाएं के हकदार होंगे आप। तो बिल्कुल देखिए, इसे मिस मत कीजिए, जरूर अप्लाई कीजिए। और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 28 सितंबर 2022, इस डेट का ख्याल रखिएगा। और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस को पाने के लिए साथ ही साथ हमारे चैनल को फॉलो भी करते रहिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कीजिए, same name with same logo. Thank you.